हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Chhaya Mishra blog 2M पर। गाइस आज हम बहुत अच्छे अच्छे यूनिक यूनिक से ट्रिक एंड tricks लेकर आए हैं जो कि बहुत अमेजिंग है। तो चलिए देख लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिक हैं, तो चलिए देखते हैं। इस तरह से रिमोट होता है, जो रिमोट बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है और पानी से आप उसको साफ़ करो तो वो उसके अंदर मॉइस्चर चला जाता है, इससे सेल और मशीन सारी ख़राब हो सकती हैं। तो करना क्या है, इस तरह से थिनर लेना है। देखिए गाइस, ये थिनर ही है, मगर हमारे बच्चों ने शीशी तोड़ दी थी तो ये उड़ जाता है, इस वजह से हमने एक बाउल में जल्दी से कर लिया है और तुरंत हम आपको ट्रिक दिखाने लगे हैं। कॉटन ले लेंगे, कॉटन से ये थिनर है, इसको हम पूरे रिमोट पर लगाएंगे और अच्छे से साफ़ कर देंगे इस तरह से। क्यों ये थिनर होता है, थिनर अगर अंदर चला भी जाता है मशीन के अंदर तो कोई दिक्कत नहीं होती। क्यों? क्योंकि ये बहुत जल्दी से उड़ जाता है। थिनर दो से तीन मिनट में ही उड़ जाता है, यानी सूख जाता है, ड्राई हो जाता है। तो लगभग सभी के पास घर में लेडीज़ हैं तो वो अपना नेल पेंट वगैरह छुटाने के लिए रखती हैं। तो आप इससे क्या कर सकते हो, रिमोट साफ़ कर सकते हो। कप जो हाथ में हम पकड़ते हैं वहाँ पर, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अच्छे से साफ़ नहीं हो पाता, तो यहाँ पर भी थिनर लगाकर साफ़ कर सकते हो, बहुत जल्दी साफ़ होता है। और देख सकते हो रिमोट हमारा अच्छे से साफ़ हो गया है। देखिए बहुत पुराना रिमोट है मगर साफ़ हो चुका है। I hope आपको ये ट्रिक अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट, इस समय बहुत ज़्यादा कोहरा हो गया है, बहुत ज़्यादा फॉग हो गया है, तो करना क्या है, थोड़ा सा कोई भी क्रीम ले लीजिए आप, कोई ज़रूरी नहीं है आप वैसलीन लीजिए, कोई भी क्रीम ले सकते हो और इस तरह से आप अप्लाई करो। क्योंकि ये हमने अभी हम रिसेंटली अपनी ननद के घर गए थे तो वहाँ पर हमने ये चीज़ अप्लाई करी अपने चश्मे पर और अपने हस्बैंड के चश्मे पर ये चीज़ यूज़ करी थी। उसके बाद में थिनर वाली रुई लेंगे, कॉटन वाली, ठीक है, कॉटन ले लेंगे, थिनर लगा करके तो उसको साफ़ कर देंगे इससे। तो क्या है, एक क्रीम की एक पतली सी लेयर हो जाएगी, उससे आपको दिखने में कोई दिक्कत नहीं होगी। उसके बाद में आप इस तरह से कॉटन के कपड़े से पोंछ दीजिए अच्छे से, तो आपका शीशा साफ भी हो जाएगा चश्मे का। और इसके ऊपर फॉग भी नहीं जमेगी, फॉग है, पानी है, कुछ भी नहीं जमेगा, आपको बराबर अच्छे से दिखता रहेगा। I hope आपको ये ट्रिक भी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिएगा। काफ़ी मुश्किल से वीडियोस बनाते हैं और इस वीडियो को तो बहुत मुश्किल से बनाया है क्योंकि आए हैं रिसेंटली, तुरंत आपके लिए ये वीडियो बनाने लगे हैं। तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब नेक्स्ट देख लेते हैं। जब कहीं हम बाहर जाते हैं तो एकदम से आपकी चेन की जिप ख़राब हो जाए या अटक अटक कर चलने लगे, तो उसके लिए करना क्या है, ये देखिए इस तरह से क्रीम तो सभी कोई इस समय रखता है क्योंकि इस समय स्किन सूखती बहुत है तो मॉइस्चर वाली क्रीम सभी रखते हैं। इस तरह से कोई भी क्रीम ले लीजिए, आप अपनी पर्स की जिप पे इस तरह से लगा सकते हो। ये देखिए इस तरह से जिप लगा सकते हो इस तरह से। और उसके बाद में आप इसे ऑन ऑफ ऑन ऑफ करिए, देखिए बहुत स्मूथली आपकी जिप चलने लगेगी, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। और इस जो ये आपको वाइट वाइट सा दिख रहा है, ये अभी पाँच मिनट में आपका सूख जाएगा। अगर नहीं सूखता तो आप थोड़ा सा कॉटन लीजिए और इसे रब कर दीजिए।
काफ़ी स्मूथली देखिए चेन चलने लगी अच्छे से। ये आप किसी भी तरह की चेन पर वर्क कर सकते हो, बहुत अच्छी ट्रिक है, हमें तो स्पेशली बहुत अच्छी लगती है। और गाइस इससे थोड़ी सी भीनी भीनी सी खुशबू जो आने लगती है, क्योंकि क्रीम तो आप वही लगाते हो जो आपको अच्छी लगती होगी, तो स्मेल भी उसकी बहुत अच्छी लगने लगती है, फ्रेगरेंस बहुत अच्छी आती है। नेक्स्ट ट्रिक में देखिए पर्स पर ये वाइट वाइट से दाग दिख रहा है आपको, इसको हम कैसे साफ़ करें? पानी से हम इसको रिमूव नहीं कर सकते हैं, मगर थिनर ले सकते हैं। कॉटन में थ्री थिनर ले लीजिए कॉटन में, और अपने पर्स के चारों तरफ जहाँ जहाँ पर गंदा है पर्स वहाँ पर इसे पोंछ दीजिए इस तरह से। और थिनर जैसा कि आपको पता है कि बहुत जल्दी सूख जाता है, और उसके बाद में आप इस तरह से कपड़े से पोंछ दीजिए और आपका पर्स देखिए बिल्कुल चमचमाता हुआ आपको दिखेगा। ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं कितना अच्छे से पर्स हमारा चमक गया है, एकदम साफ़ हो चुका है। I hope आपको ये ट्रिक भी अच्छी लगी होगी। तो इस तरह के कोई भी पर्स हो साफ़ कर सकते हैं। नेक्स्ट ट्रिक में देखिए, अगर आपके नग लगे हैं पर्स में और वो नग छूटने का डर है या इनका साइन कम होने का डर है, तो आप ट्रांस ट्रांसपेरेंट नेल पेंट ले लीजिए, मिल जाएगी बीस से पच्चीस रुपये में। तो आप इस तरह से लगा दीजिए, उसके ऊपर अप्लाई कर दीजिए। इससे क्या होगा, जो नेल पेंट लगाने से इसकी साइन भी बरकरार रहेगी और आपके नग भी बहुत अच्छे से मजबूत हो जाएंगे। और देखिए जो उसके हैंडल्स होते हैं गोल्डन कलर के, ये भी का, काफ़ी दिनों बाद, ये थोड़े ही दिनों बाद ये बिल्कुल चमक इनकी गायब हो जाती है, अच्छी नहीं लगती है। तो इसके ऊपर भी आप इस तरह से नेल पेंट लगा सकते हो। इससे क्या होगा, इसकी चमक भी बनी रहेगी और इसमें जंग भी नहीं आएगी, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी ट्रिक है, आप अप्लाई करके ज़रूर एक बार देखें, बहुत अमेजिंग सी ट्रिक है। ये देखिए, तो अब ये लंबे समय तक मजबूत हो गई है, हमारी नग मजबूत हो चुके हैं और इसकी चमक भी बरकरार हो गई है। I hope आपको देखते अंतर ही पता चल रहा होगा कि किसमें लगा हुआ है किसमें नहीं। नेक्स्ट ट्रिक में हम देखेंगे, दूध जब हम बॉयल करते हैं तो इतनी जल्दी देखिए, जब आप खड़े रहते हो दूध को बॉयल करते समय तो कितना भी आप बॉयल करो तो लगेगा बहुत टाइम लग रहा है, और जैसे ही नज़र बचाई वैसे दूध बॉयल हो जाता है। तो उसके लिए करना क्या है, ये देखिए इस तरह से दूध को बॉयल करने रख दीजिए और उसके बाद क्या करना है, तो देखिए बॉयल होने लगा दूध, आप देख सकते हो ऊपर आ रहा है दूध, ये देख सकते हैं दूध ऊपर आने लगेगा। ये देखिए ऊपर आ रहा है। अब इतनी जल्दी आप बंद करोगे फिर भी ये दूध ऊपर आ जाएगा। तो करना क्या है, फटाक से एक कप उठाइए और उसके अंदर डाल दीजिए। देखिए, और गैस की फ्लेम आप देख सकते हो अभी भी हाई है, ये देखिए, मगर आपके पास एक मिनट का समय हो गया है, रह जाता है कि आप इतनी देर में आप गैस बंद कर सकते हो, उसके बाद दूध आपका बॉयल होगा, यानी एक मिनट का टाइम मिल जाता है आपको गैस की फ्लेम को बंद करने का। तो बहुत अच्छी ट्रिक है, ये देख सकते हो। अब इसे आप कप हटा दीजिए और आराम से दूध को बॉयल कर लीजिए और ये अब उबल कर बाहर भी नहीं आएगा, नहीं गिरेगा। I hope आपको ये सारी ट्रिक एंड ट्रिक्स अच्छी लगी। अगर अच्छी लगी तो please like, subscribe and share करिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। Thank you.